Hello, what's up guys, my name is Spinod Badu Thapa and today in this video we will see how to add dark mode on any website in Hindi, तो चले guys, सुरू करते हैं, वीडियो को सुरू करने से पहले guys, आप लोगों को एक quick update देना चाहूँगा, that is, if you love JavaScript, अगर आपको JavaScript बहुत पसंद है और आपको कुछ game develop करने का आपका बहुत मन्तात हो guys, आप लोगों के लिए खुश खबरी है, मैंने already JavaScript की मदद से एक game develop किया है, ठीक है, और इस series को मैंने complete कर चुका हूँ, इस मैं से 5 वीडियो से लेकिन, believe me, वो 5 वीडियो से बहुत useful और आपको उसमें बहुत सारे advanced नए-ने topic सीखने मिलेगा, तो आपको बताना चाहूँगा guys, उसका मैंने playlist create कर दिया है, ठीक है, इसका link में नीचे description and comment section पर provide करा दूँगा, और यहाँ top पे भी, अगर आपको इंटरेस्ट है तो इसको जरूड देखे guys, आपको बहुत मजाने वाला है, ठीक है, 2020 के लिए must, basically for JavaScript lovers के लिए, अब सबसे important बात यह, कि 2020 में guys, एक trend बहुत आने वाला, that is dark mode का, dark mode मतलब कैसे guys, अगर आप मेरा यह YouTube चैनल देख रहे हो, आपको थोड़ा से एकदम पुरा black black दिखाई दे रहे everywhere, ठीक है, dark mode basically, हर जेगे black है और mostly जो text हो, वो white color के दिखाई दे रहे, जैसे mobile में भी guys, आज जाते है, colors में हम जाते है, यहाँ पर मैंने dark mode activate किया, तो guys, जब हर कोई dark mode को अपने UI में, अपने system में, जब वो add करे, तो जब हम अगर website बना रहे, तो हम क्यों ना करे, है कि नहीं हर कोई चाहिएगा, अगर आप देख सकते हो, खुद मेरे website में, नीचे dark, ऊपर dark, लिकिन कितना bright दिखाई दे रहा हो, रात को यह कितना उजाला दिखाई देगा, तो guys, 2020 में यह dark mode का train बहुत चलने वाला है, तो guys, यही आज दिखाने वाला हो कि कैसे आप अपने website में dark mode को add कर सकते हो, तो आप देख सकते हो, यह मेरे actual website ऐसा है, and mostly ऐसा ही रहता है, लेकिन अगर ह जाता हूँ और इसको refresh कर देता हूँ, तो आप देख सकते हो guys, जैसी मैंने dark mode को select करके इसको refresh किया, अब हमारा website पहले थोड़ा blue और कितना bright दिख रहा था, अब एकदम यह dark mode की तरह हमें दिखाई दे रहा, तो यह functionality को हम कैसे add कर सकते, by simply using CSS में media query के through, तो वो मैं आपको बताता हूँ, देखिए, so guys, आप देख सकते हैं कि मेरे पास already एक website का code है, basically वो यही website है, अगर आप मैं इसको refresh कर दूँगा तो यह as it is दिखने वाला है, अब चाहे मैं भले यहाँ पे dark select करूँ या light देखे, पहले तो यह light है, जो कि normal हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है, लेकिन जैसे यह light के बात, अगर इस पर मैं select करता हूँ, dark, अब देखो guys, सब कुछ dark हो गया, यह भी थोई दिर में dark हो जाएगा, यहाँ पर देखिए, यह देखिए, यह देखिए, यह देखिए, यह भी dark हो चुका, लेकिन हमारा website dark नहीं हुआ, इस में dark mode नहीं तो वो code कैसे लिखना देखेगा, इस में आपको दिखाता हूँ, तो आपको सिर्फ करना का, इस media query का use करना है, जिसमें मैं आपको बताता हूँ, media query कैसे use करना है, मैं आपको दिखाता हूँ, आपको लिखना है, media simple, ठीक है, आपने media लिखा, यहाँ पे आपको देखिए, क ठीक है, prefers-color-skim, मतलब color का scheme, आपको कौन से color का scheme को prefer करना है, simple, यह मतलब यह आपको लिखना ही पड़ेगा, ठीक है, इस तरीके से और यहाँ पर आपको value देनीए, चाहिए तो आप dark दे सकते हो, नहीं तो light ठीक है, dark मतलब जैसे ही हम अपने PC में, यहाँ पर जैसे मैं अगर dark mode को activate कर दूँगा, तो हमारा website, अब इसके अंदर जो भी में code लिखने वाला हूँ, वो हमें यहाँ पर दिखाई देगा, इस website में वो दिखाई देगा, समझ रहे हो, तो इतना simple है guys, dark mode को add करना, अब देखे guys, actual मेरा website कुछ ऐसा दिखाई देगा, simple है, अगर मुझे dark mode चाहिए, तो इसका मुझे color change करना होगा, मुझे basically सबी के color change करने होगे, it means मुझे वापस से अपने website के जितने CSS की properties सबको फिर से लिखना पड़ेगा, ठीक है, वो guys, तो थोड़ा सा आपको करना ही पड़ेगा, वो, but बहुत simple है, हम इसे background और color change करना है, बागी कुछ भी नहीं, तो सबसे पहले तो guys, हमारा जो main आप देख सकते हो, पहले मैं आपको दिखा दू, एक main div है, उसके अंदर एक center div है, अब के बाद guys, आप यहाँ पर देख सकते हो, तीन elements है, मेरे पास, एक h1 की element, एक p paragraph tag है, ठीक है, और एक div है, जिसके अंदर दो buttons है, जो आपको कुछ इस्तिर के से दिखाई दे रहे है, और simple मैंने इसकी CSS property add की, तो कुछ वो हमें इस्तिर के से दिखाई दे रहे, तो मुझे dark mode में किया चाहिए, कि यह जो मेरा main div है, ठीक है, इसको मैं करता का जो code होगा, वो होगा, देखे 222 F39, F3E, sorry, इस तरगे से मैंने का control है, सिर्फ इतना लिखने मातरा से ही देखो क्या होता है, यहाँ पर मैं जाता हूँ, इस code को मैं refresh कर देता हूँ, तो फिला देखे, आपने देखा on the spot ही change होगा, क्योंकि मैंने already dark mode को select करके रखा हुआ तो आपने देखा कैसे, सिर्फ media query में यह लिखने से, prefer color, इसकी कौन सा dark mode activate होतो हमारा main का color change हो गया, उसी तरगे से, आप मेरा जो center div आपको दिखा ही दे रहा है, इसको भी मैं कर लेता हूँ, copy, यहाँ पर जाता हूँ, center div, ठीक है, यहाँ पर भी गाईस मुझा background color change करना है that is 57, 65, 74, 57, 65, 74, ठीक है, इस तरगे से मैं लिखा, और इसका जो color होगा, वो मैं कर दूँगा white, simple, अब मैं controller save करता हूँ, simple, ठीक है, यहाँ पर जाता हूँ, इसको refresh करता हूँ, भूंगा, इसका इसा लगा आपको, इतना background change हो गया, यह भी change हो चुका, बस मुझे यह जो म test, basically black color, ठीक है, और उसके बाद, अब मैं इसको एक border देने वाला, border की property, border की property, simple, 2 pixel, solid, और basically मुझे red color चाहिए, तो मैं simply red color दे देता हूँ, 52, sorry, 52, 53, ठीक है, and, इसे border से काम नहीं चले का, मुझे color भी change करना है, और जो color होगा, guys, वो simple, यही color होगा, देखिए, same, यही color, ज this is it, guys, सिर्फ इतना code लिखने से ना हूँ, जब भी आपके website पे, ठीक है, अगर की, I mean, आपके website पे, अगर कोई dark mode को देखना चाहिए, तो वो देख सकता है, अब मैं इसको control है, save कर देता हूँ, यहाँ पे refresh करता हूँ, boom, देखा, change हो गया, अब, best part ए कि guys, हमारा, हमने ज dark mode का activate नहीं किया है, light mode का use करें, उनको हमारा website कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, तो हैना, यह awesome guys, so I really hope guys, आपको आज का वीडियो बहुत पसंद आओगा, and हमने देखा किस तरीके से जो 2020 में एक trend आ रहा है, आजकल, हर कोई चाहता है dark mode activate उसके mobile में, यहाँ तक कि YouTube ने तो करी चुक, आप देख सकते YouTube में, तो dark mode अल्रेडी दिखा ही दे रहा है, ठीक है, so guys, इतना simple था, हाला कि dark mode activate करने के और भी बहुत तरीक है, लेकिन I think यह बहुत simple था, simply using media queries, and अगर आप इसोच रहे, media query क्या होता, तो guys, यह basically, आपके website को responsive बनाने के लिए काम आता है, and म complete एक website को responsive कैसे बना, media query के तरू, यह भी मैंने बनाया था, यह सबका link में नीचे description and comment section पर आपको provide करा दूँगा, आप वहां से जरूर देखेगा, and I really, guys, आपको आज का वीडियो बहुत पसंद आया है, and आपने देखा कि किस तरीके से, मैंने आपको बताया कि आपने website में थापा technical, और आपको right side में एक red color का bell icon एक गंटी दिखाए देगा, उसको hit कीजिए, उसको click कीजिए, ताकि जो भी वीडियो में upload करूँ, सबसे पहले notification आपको मिल जाए, और आपको खुछ से manually उसको ढूनना ना पड़े, और guys, कुछ भी doubt हो, तो बेफिगरों के नीचे comment क कीजिए, मैं आपकी ज़रूर हेल्प करूंगा, so till then guys, thank you so much, take care.